अच्छा, एक छोटा सा सवाल, इन सबके नाम, इन सब चोरों के नाम मोदी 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 कैसे हैं? नीरव मोदी, ललित मोदी, नरेंद्र मोदी, और अभी थोड़ा ढूंढेंगे तो और, और बहुत सारे मोदी निकलेंगे।
नीरव मोदी।
यह वीडियो साल 2019 का है, जिसे लेकर राहुल गांधी पर केस होता है, फिर सांसदी चली जाती है और जब सांसद नहीं है तो सांसद वाला बंगला भी खाली करना होता है। इसी वजह से राहुल गांधी से बंगला खाली करने को बोला गया है। नमस्कार, मेरा नाम निकिता है और आप देख रहे हैं molitics एक्सप्लेनर। Molitics एक्सप्लेनर में आज हम इसी पर बात करेंगे कि आखिर ये सरकारी बंगला आवंटित कैसे किया जाता है, क्या है इसके नियम, चलिए जानते हैं। राहुल गांधी को यह बंगला साल 2004 में आवंटित किया गया था। तब वो पहली बार अमेठी लोकसभा से सांसद बनकर सदन में आए थे। वो अब तक 4 बार सांसद रह चुके हैं। करीब 19 सालों से यह बंगला उनका अधिकारी आवास रह चुका है। नियम के हिसाब से जब सांसद की सदस्यता जाती है तो सभी सुविधाएं भी छीन लिए जाते हैं, बंगला, गाड़ी सब। लेकिन बंगला मिलने और जाने के कुछ नियम हैं। संवैधानिक पदों के कद के हिसाब से बंगले आवंटित किए जाते हैं। आज इन्हीं नियमों को जानेंगे इस वीडियो में। पहले यह जानते हैं कि आखिर बंगले मिलते कैसे हैं और क्यों। राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री, केंद्रीय मंत्रियों, सुप्रीम कोर्ट के जजों, सांसदों और ब्यूरोक्रेट्स को दिल्ली में जो सरकारी आवास दिए जाते हैं वो लुटियंस जोन में आते हैं। साल 1922 में डायरेक्टर ऑफ स्टेट यानी DEO नाम का एक विभाग बनाया गया था। ये हाउसिंग और शहरी विकास मंत्रालय के अधीन आता है। ये विभाग सरकारी बंगले भर नहीं बल्कि पूरे देश में भारत सरकार की सारी प्रॉपर्टीज का मैनेजमेंट और प्रशासन देखता है। डायरेक्टर ऑफ स्टेट विभाग जिस कानून के तहत बंगले अलॉट करता है वो है जनरल पूल रेजिडेंशियल एकोमोडेशन एक्ट। इसी कानून में बताई गई शर्तों और नियमों के मुताबिक सरकारी लोगों को दिल्ली और उसके बाहर भी कई लोकेशन पर बंगले मिलते हैं। इसमें उनका पद और तनख्वाह जैसी चीजें देखी जाती है। दिल्ली में सरकारी आवास आवंटित करने के लिए अलॉटमेंट ऑफ गवर्नमेंट रेसिडेंस यानी जनरल फ्लू इन दिल्ली 1963 है। इसमें दिल्ली का मतलब वो इलाका है जो केंद्र सरकार के अधीन आता है। क्या है लुटियंस दिल्ली, अब यह समझ लीजिए। अंग्रेजों ने जब अपनी राजधानी बंगाल से दिल्ली शिफ्ट करने का प्लान किया तो उसे तैयार करने का जिम्मा ब्रिटिश आर्किटेक्ट एडवर्ड लुटियंस को सौंप दिया गया। दिल्ली को राजधानी बनाने का काम 1912 में शुरू हुआ और 10 फरवरी 1931 को पूरा हुआ। किंग्सवे के पास लुटियंस दिल्ली बनाई गई, जहां बड़े-बड़े अफसर रहा करते थे। उस समय यह 20 वर्ग किलोमीटर से भी कम दायरे में था। अब यह जान लीजिए कि कितने प्रकार के होते हैं ये बंगले।
बंगलों में टाइप एट बंगला सबसे उच्च श्रेणी का माना जाता है। यह लगभग तीन एकड़ यानी थोड़ा कम ज़्यादा भी होता है, लेकिन इन बंगलों की मुख्य बिल्डिंग में आठ कमरे यानी पांच बेडरूम, एक हॉल, एक बड़ा डाइनिंग रूम और एक स्टडी रूम होते हैं। इसके अलावा कैंपस में एक बैठक खाना और बैक साइड कैंपस के अंदर में एक सर्वेंट क्वार्टर भी होता है। आमतौर पर टाइप एट बंगला कैबिनेट मंत्रियों, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश, पूर्व प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति और वरिष्ठ नेताओं को आवंटित किया जाता है। टाइप सेवन बंगला, यह बंगला चार बेडरूम का होता है। इस प्रकार के बंगले अक्सर राज्य मंत्री, दिल्ली हाई कोर्ट के न्यायाधीशों, कम से कम पांच मर्तबा सांसद रह चुके व्यक्तियों को आवंटित किया जाता है। राहुल गांधी जिस तुगलक लेन के बंगले में रहते थे वो टाइप सेवन ही है। पहली बार सांसद बनने वाले लोगों को आमतौर पर टाइप फाइव आवास मिलता है। हालांकि नई शर्तों के मुताबिक उन्हें टाइप सिक्स आवास भी मिल सकता है। इसके लिए उन्हें कुछ शर्तें तय करनी पड़ती है। इनमें पहले विधायक या राज्य सरकार में मंत्री बनने की शर्तें शामिल हैं। टाइप फाइव में भी ए, बी, सी, डी चार कैटेगरी हैं। हर कैटेगरी में पहली वाली से एक बेडरूम ज़्यादा है। सभी सांसदों को सरकारी आवास में सालाना चार हज़ार लीटर पानी, पचास हज़ार यूनिट तक की बिजली फ्री मिलती है। अगर किसी भी साल बिजली या पानी का इस्तेमाल ज़्यादा हो जाता है तो उसे अगले साल एडजस्ट किया जाता है। इसके अलावा हर तीन महीने में पर्दों की धुलाई भी फ्री होती है। बंगला खाली करवाने के लिए भी एक कानून है, पब्लिक प्रीमाइसेस। अगर इसको हम आसान भाषा में समझने की कोशिश करें तो सार्वजनिक जगहों को ऑथराइज्ड लोगों को बेदखल करने का कानून है। इस नियम के तहत आता है, सामान्य रूप में नोटिस देने के बाद से 30 दिन के अंदर बंगला खाली करने को कहा जाता है। विवाद की स्थिति में शो कॉज नोटिस भी जारी किया जाता है और डायरेक्टर ऑफ स्टेट मामले की सुनवाई करता है। लेकिन नोटिस के बाद भी अगर जवाब नहीं दिया जाता है तो बंगला खाली करवाने के लिए बल का भी प्रयोग किया जा सकता है। इस कानून में साल 2019 में एक संशोधन किया गया था, जिसके मुताबिक बंगला खाली न करने पर 10 लाख रुपए तक का जुर्माना लगाने का प्रावधान है। ज्यादा समय तक रहने पर क्या होगा यह जानिए। तय समय से अधिक समय तक बंगले में रहने वाले व्यक्ति को हाई कोर्ट से ही राहत मिल सकती है। हालांकि सांसद के पास लोकसभा के हाउसिंग कमेटी के पास अतिरिक्त समय दिए जाने की अपील करने का भी ऑप्शन होता है। अब जानते हैं कि अगर सरकारी बंगले में तय समय से भी अधिक वक्त तक रहने की इजाजत मिल जाए तब क्या हो सकता है। ऐसी स्थिति में उस व्यक्ति को बाजार रेट के हिसाब से किराया देना पड़ता है। इस तरह राहुल गांधी के पास भी हाउसिंग कमेटी से बंगले में रहने के लिए अतिरिक्त समय की मांगने का अधिकार है। अब देखना होगा कि बंगला खाली करने के बाद कहां रह सकते हैं राहुल गांधी। इसी तरह के तमाम वीडियोस को देखने के लिए molitics चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।